इस्ट्रो ने अभी उमीद नहीं छोड़ी है और वह चंद यान टू के लेंडन विक्रम से संपक स्थापित करने की हर संभव कोशिश कर रहा है जो हार्ड लेंडिंग के बाद इस समय चंद्रुमा की सत्या पर है विक्रम काशनिवार को सौफ्ट लेंडिंग के प्रयास के अंतिम शनों में उस समय इस्ट्रो की कंट्रोल रूम से संपक तूड़ गया था जब वह चांद की सत्या से 2.1 किलोमेटर की उचाई पर था लेंडर के भीतर प्रज्ञान नाम का रूवर भी है मिशन से जुड़े इस्ट्रो के एक अधिकारी ने शौमवार को कहा और्बिटर के कैमरे से भीजी गई तस्वीरों के मुताब एक टैज जगह एक बेहत नजदीक एक हार्ड लेंडिंग थी लेंडर वहां साबुत है उ जुकी हुई हिस्तिती में पाया गया है अधिकारी ने कहा हम लेंडर के साथ संपग स्थापित करने के लिए हर संभव कोशिश कर रहे हैं उनने कहा कि यहां इस रो के टैलिमेंट्री ट्रैकिंग और कमांड नेटवर्क में एक ऐसी टीम में काम में जुटी हुई है जो चं इसरो अध्यक्ष के शिवन नेक्स रिवार को कहा कि अंत्रिक्स एजेंसी लेंडर से संपग साथने की 14 दिन तक कोशिश करेंगी और उन्होंने रविवार को लेंडर की तस्वीरें मिलने के बाद यह बात एक बार फिर दो रहा है अंत्रिक्स एजेंसी ने एक अधिकारी बताया जब तक सब कुछ ठीक नहीं होगा यह दोबारा इस्थापित करना बहुत मुश्किल है संभावनाय कम है अगर सौफ लेंडिंग हो और सभी प्राणालियां काम कर रही हो तो तभी संपक इस्थापित किया जा सकता है फिलाल उमीद कम इस रों के एक अधिकारी ने बत लेकिन यहां बहुत अधिक गुंजाइश नहीं है वह पहले ही चंद्रमा की सता पर पड़ा है और हम उसे ठीक नहीं कर सकते हैं उन्होंने कहा ऐसे में अभ्यान बहुत कटेन होते हैं साथ ही संभावनाय भी होती हैं हमें हाथ थाम पर इंपजार करना चाहिए अब देखन कर दो